हाई गाईज आज हम बनाने जा रहे हैं गर्मा गर्म हल्वा जो माताराणी का परसाद भी का जाता है और पंजाबियों में का कड़ा परसाद आज हम टेश्टी टेश्टी माताराणी परसाद बनाएंगे और कड़ा परसाद भी बनाएंगे इसके लिए आप देशी घी लीज डालें और फिर उस्ते गरम होने दीजिए गरम होने के बाद उसमें अट्टे को मिलाएं और कौन्चे के साथ हिलाते रहें अच्छी तरह से लाते रहें जब तक अट्टा नयसिख जाए तब तक आप इस तरह से इसे लाते हैं हल्वा माता रानि का भोग हल्वे इसज़ाए जाता है यह परसाद के रूप में घ्रहाण किया जाता है और गुरु दौारे में इसे कड़ा परसाद बोलते हैं यह यह बहुत चेश्टिरी से आप इसे देशी घ्रहं और फिर आप इसमें सभी जो कर जैसे मेवा बदाम का जो किसमिस जो भी आप डाल कर खाना पसंद करते हैं वो सभी इसमें डाल सकते हैं तो लीजिये हमारा जो अटे का हलवा है वा भी सीख रहा है तब तक से के और गैस को मेडियम रखें और तब तक से के जब तक यह अच्छी तरह से नैसिक जाए इसमें से हल खुसबू आएगी हलवेगा अट्टा सिखने की हलवे जैसी खुसबू आने सुरू हो जाएगी और अट्टा सिखके लाइट ब्राण का हो जाएगा तो आप इसे मीडियम गैस पर सेखते रहें ताकि हमारा जो हलवेगा परसाद है मातारानी का परसाद है वह बहुत और स्वाधिष्ट बने और हम घर पर भी मातारानी का परसाद और कड़ा परसाद का स्वाध चक सकें तो इसलिए हम आज आपको हालो अबनाने की वीदी बता रहें हैं आप इसी तरह से इसे भूनते रहें कैस को मीडियम रखें कुंचे को छोड़ कर कोई और कामने लगना क्योंकि अगर हम कुंचा नहीं मारेंगे तो हमारा नीचे से जो अटा है वो जल जाएगा और आधा का चल जाएगा इसलिए आप कुंचा लगादार चलाते रहें फिर यह देखिए हमारा अटा लाइट ग्राउंड रंका में हैं अब आप पतिले में एक ग्लास या जितने पतिले कॉंटि में आप पाणी गरम कर लिजये गरम करने के बाद पानी इस सी के हुए आटे में डाल देजिए यह देखिए हमने के गरह मारें निष्ट क्वंसी के साथ हिलाते रहें tip जब तक अच्छी तरह से नय बन जाए तब तक आप इसमय पानी डालें और थोड़ा थोड़ा पाणी डाल कर से हिलाते रहें कि छे लगने लग Ayawag सहींत बन गए है और दिख रहा है तो आप इसमय पानी मत डाले अगर आपको जिस तरह का हल्वा चाहिए उसी के इसाफ से आप पानी डालें इसमें अब आप इसमें चिन्नी एड़ करें कि जिन्ञी आदिकर यहनी की सुगरऊ को एड़ करें जितना आप खाना पसंद करते हैं उतना ही आप इसमें सुग़र को आड़ करें और अच्छी सुगर अच्छी तरह से ना मिल जाए तब तक आप इसे गैस पर मेडियम गैस पर रखें आप इसमें थोड़ा सा पानी और डाल लें ताकि जो सुगर याने की चिन्नी के दाने हैं वह अच्छी तरह से पिंगल जाएं यह देखिए हमारा हल्वा बन कर त्यार हो गया है अगर आपको हमाडरेस भी पसंदाए हो तो सब्सक्राइब करें धन्यवादेबर